आज हम देखेंगे कक्षा बारहवीं भौतिकी विषय के प्रश्न बैंक के अध्याय दस, जिसका नाम है तरंग प्रकाशिकी, इसके प्रश्नों को देखेंगे। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे और अधिक से अधिक अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करें। और यदि आपने अभी तक हमारे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल के प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां जाकर आप सारे वीडियो को देख सकते हैं। तो अभी तक के भौतिक और रसायन के जितने भी वीडियो है वहां आपको प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएंगे, उसमें सभी प्रकार से संपूर्ण हल कराया गया है, सारे प्रश्न उत्तरों के उत्तर उसके अंदर मिल जाएंगे। तो शुरू करते हैं हमारा ये आज का वीडियो। आज हम तरंग प्रकाशिकी पार्ट दस को देख रहे हैं। इसमें सबसे पहले हम देखते हैं रिक्त स्थानों को। तो आज हमारे पास सबसे पहला रिक्त स्थान है यहाँ पे, ज्यामिति छाया में प्रकाश के अतिक्रमण को रिक्त स्थान कहते हैं। तो इसमें आएगा विवर्तन, विवर्तन। अगला है श्वेत प्रकाश में पतली फिल्म के रंगीन दिखाई देने के कारण की घटना है, तो इसमें आएगा व्यतिकरण, व्यतिकरण। अगला है तरंग संचरण के दौरान समान कला में दोलन करते बिंदुओं के बिंदु पथ को रिक्त स्थान कहते हैं, तो इसमें आएगा तरंगाग्र, तरंगाग्र। अगला है बिंदु स्रोत के कारण उत्पन्न तरंगाग्र रिक्त स्थान होता है, तो इसमें आएगा गोलीय। अगला है तरंग स्रोत के प्रेक्षक से दूर जाने के कारण तरंग दैर्ध्य में वृद्धि को रिक्त स्थान कहते हैं, तो इसमें आएगा अभिरक्त, अभिरक्त विस्थापन, अभिरक्त विस्थापन या रेड शिफ्ट, या रेड शिफ्ट। अगला है हमारे पास प्रकाश की तरंग दैर्ध्य, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य बढ़ने पर प्रकाशीय यंत्र की विभेदन क्षमता रिक्त स्थान जाती है, तो इसमें आएगा कम।
अब इसके बाद हमारे पास इसी पाठ के सही विकल्प हैं। तो सही विकल्प में हमारे पास पहला सही विकल्प है तरंगे एक स्थान से दूसरे स्थान तक संचरण करती है, तो इसमें आएगा ऊर्जा, ब वाला। अगला है व्यतिकरण होता है, तो इसमें आएगा स वाला, दोनों में, अनुदैर्ध्य तरंगों और अनुप्रस्थ तरंगों दोनों में होता है, इसलिए यहाँ पे स वाला ऑप्शन सही है। अगला है अच्छे विभेदन के लिए किसी दूरदर्शी में होना चाहिए, तो इसका आएगा अधिक व्यास का अभिदर्शक, यानी अ वाला ऑप्शन इसका सही है। अगला है ध्रुवण होता है, तो इसमें आएगा ब वाला, अनुप्रस्थ तरंगों में। और पांचवा है फ्रेनल दूरी है, तो इसमें आएगा द वाला, अल्फा स्क्वायर बटे लेमडा। तो इस प्रकार से आज हमने इसके रिक्त स्थानों और सही विकल्पों को देखा है। अब अगले वीडियो में हम आगे के प्रश्नों को देखेंगे।